EPS पचानवे पेंशन धारकों की बैठक समाप्त। सात पाँच शून्य शून्य प्लस दा को लेकर मीटिंग में लिया गया बड़ा फैसला। सरकार आई सकते में भोपाल में आज सेवानिवृत्त कर्मचारी भविष्य निधि कल्याण समिति EPS पचानवे की एक महत्वपूर्ण मीटिंग संपन्न हुई। इस मीटिंग की अध्यक्षता राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष श्री भीमराव डोंगरे ने की और विशेष अतिथि के रूप में राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्री पी एन पांडे उपस्थित थे। मध्य प्रदेश इकाई के अध्यक्ष चंद्रशेखर परसाई ने इस मीटिंग का आयोजन किया। मीटिंग में पास हुआ प्रस्ताव। मीटिंग में एक प्रमुख प्रस्ताव पारित किया गया जिसमें यह निर्णय लिया गया कि केंद्र सरकार को कोश्यारी कमेटी की रिपोर्ट और अन्य मांगों को पूरा करने के लिए चार महीने का समय दिया जाएगा। अगर सरकार इस समय सीमा में मांगे पूरी नहीं करती है तो दिसंबर में नई दिल्ली में बड़े पैमाने पर आंदोलन किया जाएगा। एक कोश्यारी कमेटी की रिपोर्ट। पेंशन में वृद्धि। कमेटी की सिफारिश के अनुसार ईपीएफ पेंशन भोगियों को प्रतिमाह तीन हजार रुपये पेंशन और इस पर महंगाई भत्ता दिया जाना चाहिए। मेडिकल सुविधाएं। पेंशन भोगियों को उचित मेडिकल सुविधाएं भी प्रदान की जानी चाहिए, जिससे वे अपने स्वास्थ्य का बेहतर तरीके से ख्याल रख सकें। हायर पेंशन के आवेदन। हायर पेंशन के आवेदनों के लिए समय सीमा निर्धारित करने का अनुरोध केंद्र सरकार से किया जाएगा, ताकि अधिक से अधिक पेंशन भोगी इसका लाभ उठा सकें। दो, वर्तमान कर्मचारियों के लिए जागरूकता। वर्तमान में कार्यरत कर्मचारियों के लिए ईपीएफ पेंशन के संबंध में जागरूकता फैलाने का निर्णय लिया गया, जिससे वे समय रहते अपने पेंशन संबंधी अधिकारों और लाभों के बारे में सही जानकारी प्राप्त कर सकें। महत्वपूर्ण वक्ताओं के विचार। मीटिंग में कई प्रमुख वक्ताओं ने अपने विचार प्रस्तुत किए और संगठन के कार्यों की सराहना की। वक्ताओं में शामिल थे हेमंत कपूर, अजय श्रीवास्तव, अनिल बाजपेयी, ए के निगम, पी के परिहार, श्याम सुंदर शर्मा, श्रीमती संजना रिछारिया, महेश चंद्र उपाध्याय, महेश मालवीय, जे पी गौड़, पुंडलिक पांडे। भविष्य की योजनाओं की जानकारी।
श्री भीमराव डोंगरे ने सभा को संबोधित करते हुए संगठन के विभिन्न प्रयासों की जानकारी दी। चंद्रशेखर परसाई ने संगठन की भविष्य की योजनाओं पर विस्तृत जानकारी प्रदान की। उन्होंने बताया कि संगठन किस प्रकार अपने कार्यों को अधिक प्रभावी बनाने के लिए नए कदम उठा रहा है और पेंशन भोगियों के हित में क्या-क्या योजनाएं बनाई गई हैं। आभार प्रदर्शन। मीटिंग के अंत में गजेंद्र कोठारी ने सभी उपस्थित सदस्यों का आभार व्यक्त किया। उन्होंने मीटिंग को सफल बनाने के लिए सभी का धन्यवाद किया और संगठन के भविष्य के प्रयासों में सहयोग की अपील की। निष्कर्ष। इस मीटिंग ने स्पष्ट कर दिया कि सेवानिवृत्त कर्मचारी भविष्य निधि कल्याण समिति EPS 95 पेंशन भोगियों की समस्याओं को हल करने और उनके हितों की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध है। केंद्र सरकार पर दबाव डालने और आंदोलन की योजना बनाकर संगठन अपने उद्देश्यों को पूरा करने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठा रहा है। यह भी पढ़ें। EPS 95 पेंशन भोगियों को न्यूनतम पेंशन सात पाँच शून्य शून्य प्लस दा और हायर पेंशन न मिलने का कारण क्यों हो रही है देरी। EPS 95 पेंशन धारकों को शानदार तोहफा, अस्सी हजार एरियर का हुआ भुगतान, पेंशन भोगी हुए मालामाल। EPS 95 पेंशन को लेकर पेंशन धारकों ने सरकार को सिखाया सबक, इसलिए नहीं मिला बहुमत। EPS 95 पेंशन, EPFO और सरकार पर तिलमिलाए पेंशन भोगी। यह है सात हजार पाँच सौ रुपये पेंशन की आखिरी उम्मीद। EPS 95 पेंशन भोगी पिछले कई महीनों से सात हजार पाँच सौ रुपये न्यूनतम पेंशन की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। बाईस जून को कर्मचारी संघों ने श्रम मंत्री से मुलाकात की और अपनी मांगों पर चर्चा की। देश में कर्मचारी पेंशन स्कीम उन्नीस सौ पंचानवे EPS 95 के तहत EPFO के सदस्यों की वर्तमान में न्यूनतम मासिक पेंशन एक हजार रुपये है, जिसे बढ़ाने को लेकर वह काफी लंबे समय से मांग कर है। बता दें, इसे लेकर सरकार की ओर से भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा सांसद हेमा मालिनी की मौजूदगी में पेंशन भोगियों की पेंशन बढ़ाने को लेकर आश्वासन दिया गया था। इस मामले पर दो बार यही बात दोहराई गई, लेकिन कर्मचारी भविष्य निधि के सदस्यों को EPS 95 के तहत अभी तक सात हजार पाँच सौ रुपये नहीं मिल सके। आज भी EPS 95 न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये ही है और इस पर आश्वासन मिलने के बाद भी कर्मचारियों की मांग पूरी नहीं हो रही है। ऐसे में सात हजार पाँच सौ रुपये पेंशन में बढ़ोतरी को लेकर सरकार की तरफ से कब पेंशन भोगियों की मांग पूरी की जाएगी, चलिए जानते हैं पूरी जानकारी।
देश में 78 लाख पेंशन भोगी हैं। इनमें EPS 95 के तहत न्यूनतम मासिक पेंशन एक हजार रुपये प्राप्त कर रहे पेंशन भोगी सात हजार पाँच सौ और महंगाई भत्ते दा की मांग कर रहे हैं। EPS 95 को लेकर सोशल मीडिया पर पेंशन भोगी अपने मन की बात कर रहे हैं। आज के समय सोशल मीडिया पेंशनर्स की आवाज़ उठाने का प्लेटफॉर्म बना हुआ है। आश्वासन के बाद भी नहीं उठाए गए कदम। प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा मथुरा की सांसद हेमा मालिनी की मौजूदगी में एनएसी नेतृत्व से दो बार वादा किया कि वह EPS 95 पेंशन भोगियों की परेशानियों को दूर करने के लिए कदम उठाएंगे, लेकिन इन प्रयासों से कुछ नहीं हुआ। ऐसे में सरकार पेंशन भोगियों की मांग पर EPS 95 के तहत न्यूनतम मासिक पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये प्लस महंगाई भत्ते को लेकर क्या कदम उठाती है, इस पर सरकार की ओर से आधिकारिक बयान आने का इंतजार बना रहेगा। सरकार ने अभी तक सात हजार पाँच सौ रुपये न्यूनतम पेंशन की मांग पर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की है। कर्मचारी संघों ने चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगें नहीं मानी जाती हैं तो वे बड़े पैमाने पर आंदोलन करेंगे। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO ने पेंशन भोगियों को आश्वासन दिया है कि उनकी शिकायतों का समाधान किया जाएगा। पिछले प्रदर्शनों EPS 95 पेंशन भोगियों ने 10 मार्च 2024 को सभी राजधानी शहरों में विरोध प्रदर्शन किया था। कर्मचारी संघों ने 1 अप्रैल 2024 को एक राष्ट्रीय हड़ताल का आह्वान किया था। श्रम मंत्री ने पेंशन भोगियों से बातचीत करने और उनकी मांगों पर विचार करने के लिए एक समिति गठित की थी। बिग ब्रेकिंग, EPS 95 पेंशन धारकों को बढ़ी पेंशन, higher pension का इंतजार। EPS 95 कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे के तहत बढ़ी हुई पेंशन कब मिलेगी, यह प्रश्न आज भी अनुत्तरित है। सरकार, श्रम मंत्री, संसद, सीबीटी, केंद्रीय न्यासी बोर्ड, EPFO, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन और जनप्रतिनिधियों सभी ने इस मामले को लटकाने का काम किया है। इस बीच प्रधानमंत्री को भी शायद पूरी जानकारी नहीं है कि उनके पीछे क्या हो रहा है। न्यूनतम पेंशन बढ़ाने में क्यों हो रही है देरी? पेंशन भोगी लंबे समय से न्यूनतम पेंशन बढ़ाने की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार की मंशा ही नहीं है, है न्यूनतम पेंशन बढ़ाने की, क्योंकि संसद में जब न्यूनतम पेंशन पर तुरंत निर्णय लिया जा सकता है तो देरी किस बात की है। बस मसला है कि बिल कब पेश होगा, कौन इसे पेश करेगा। न्यूनतम पेंशन के मुद्दे पर ठोस कदम नहीं उठाए जा रहे हैं। पेंशनरों को केवल आश्वासन ही मिलते रहे हैं।
हायर पेंशन का मसला और भी जटिल। वही हाल हायर पेंशन का भी है। जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया है तो सरकार केवल टालमटोल कर रही है और समय पर समय बढ़ा रही है। हायर पेंशन की बात पूछने पर अधिकारियों के जवाब हमेशा टालमटोल वाले होते हैं, जैसे सीबीटी की अगली बैठक में चर्चा करेंगे या कोर्ट केस पेंडिंग है। असल सवाल यह है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन किया जा सकता है या नहीं। अगर पालन किया जा सकता है तो इतनी देरी क्यों हो रही है? न्याय का इंतजार कब तक? EPS पचानवे पेंशनरों के लिए न्याय की प्रतीक्षा अत्यंत लंबी हो चुकी है। सरकार और न्यायपालिका के बीच फंसे ये पेंशनर अपने भविष्य को लेकर अनिश्चितता में हैं। वे लगातार सवाल पूछते हैं, लेकिन जवाब में उन्हें केवल आश्वासन ही मिलते हैं। पेंशन धारकों को झूठी दिलासा। इन तमाम परिस्थितियों को देखते हुए भी लोग कहते हैं कि उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए, लेकिन यहाँ लोग उम्मीद की बात छोड़कर दुनिया ही छोड़ रहे हैं। ना तो देश की लोकप्रिय सरकार सुन रही है और ना ही देश के न्याय का सबसे बड़ा मंदिर। ठोस कदम उठाने की जरूरत। समस्या के समाधान के लिए कुछ ठोस कदम उठाने की जरूरत है। सरकार को चाहिए कि वह सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन सुनिश्चित करे और हायर पेंशन के मुद्दे पर जल्दी से जल्दी निर्णय ले। EPFO और सीबीटी को भी पेंशनरों के हितों को प्राथमिकता देते हुए फैसले लेने चाहिए। संसद में इस मुद्दे को तुरंत उठाना चाहिए और पेंशनरों की समस्याओं का स्थायी समाधान निकालना चाहिए। पेंशनर कर रहे हैं लगातार संघर्ष। EPS पचानवे पेंशनरों ने अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए कई मंचों पर अपनी बात रखी है। उन्होंने धरने, प्रदर्शन और रैलियों के माध्यम से अपनी मांगों को सरकार तक पहुंचाने की कोशिश की है। वे लगातार सोशल मीडिया पर भी सक्रिय हैं, जहां वे अपने मुद्दों को साझा करते हैं और समर्थन मांगते हैं। पेंशन धारकों को मिले सुरक्षा और सम्मान। EPS पचानवे पेंशनरों का भविष्य तभी सुरक्षित हो सकता है जब सरकार और संबंधित एजेंसियां मिलकर काम करें और उनके मुद्दों का समाधान निकालें। पेंशनरों की मेहनत और उनके योगदान को सम्मान देते हुए उन्हें उचित पेंशन मिलनी चाहिए ताकि वे अपने बुढ़ापे में आर्थिक रूप से सुरक्षित रह सकें। न्याय में देरी के नकारात्मक प्रभाव।
न्याय में देरी का असर पेंशनरों पर बहुत नकारात्मक होता है। वे अपने जीवन की संध्या में आर्थिक संकट का सामना कर रहे हैं। इस स्थिति में सरकार की निष्क्रियता और देरी पेंशनरों की स्थिति को और भी खराब कर रही है। इससे न केवल उनके मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ रहा है, बल्कि उनका आत्मसम्मान भी प्रभावित हो रहा है। राजनीतिक और सामाजिक दबाव। इस मुद्दे को सुलझाने के लिए राजनीतिक और सामाजिक दबाव भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। पेंशनरों के समर्थन में आवाज उठाने वाले संगठन और व्यक्तित्व सरकार पर दबाव डाल सकते हैं ताकि इस मुद्दे का जल्द से जल्द समाधान हो सके। इसके अलावा मीडिया का भी एक महत्वपूर्ण रोल हो सकता है, जो इस मुद्दे को प्रमुखता से उठाकर सरकार और जनता का ध्यान आकर्षित कर सकता है। पेंशनरों की स्थिति में सुधार आवश्यक। पेंशनरों की स्थिति सुधारना सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी नहीं है, बल्कि समाज का भी कर्तव्य है। हमें अपने बुजुर्गों का सम्मान करना चाहिए और उनके अधिकारों की रक्षा के लिए आवाज उठानी चाहिए। यह सुनिश्चित करना कि उन्हें उनके जीवन की संध्या में सम्मान और सुरक्षा मिले, हमारा नैतिक और सामाजिक दायित्व है। निष्कर्ष। EPS 95 पेंशनरों को न्याय और उनकी समस्याओं का समाधान जल्द ही मिलना चाहिए। सरकार और न्यायपालिका को मिलकर इस दिशा में ठोस कदम उठाने चाहिए ताकि पेंशनरों का भविष्य सुरक्षित हो सके और उन्हें उनका हक मिल सके। उनके सम्मान और अधिकार की रक्षा करना हम सभी की जिम्मेदारी है। EPFO और सरकार से नाराज हैं पेंशनर्स, सात हजार पाँच सौ रुपये पेंशन की यही है आखिरी उम्मीद। EPS 95 पेंशन देश में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन सदस्यों की मौजूदा न्यूनतम मासिक पेंशन एक हजार रुपये है, जिसे बढ़ाने की मांग वे लंबे समय से कर रहे हैं। आपको बता दें कि सरकार ने भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा सांसद हेमा मालिनी की मौजूदगी में पेंशन भोगियों की पेंशन बढ़ाने का आश्वासन दिया था। इस मामले पर दो बार यही बात दोहराई गई, लेकिन कर्मचारी भविष्य निधि के सदस्यों को अभी तक EPS 95 के तहत सात हजार पाँच सौ रुपये नहीं मिले हैं। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन कर्मचारियों के लिए EPS 1995 नाम से पेंशन योजना चलाता है। कर्मचारी पेंशन योजना उन्नीस सौ पंचानवे बहुत फायदेमंद है। यह मुश्किल वक्त में परिवार की आर्थिक मदद करती है।
अगर EPFO में निवेश करने वाले सदस्य की किसी कारणवश मृत्यु हो जाती है तो परिवार को आर्थिक परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता है। इस योजना के तहत कर्मचारी की मृत्यु होने पर उसके परिवार को कई तरह के लाभ मिलते हैं। इस लेख में हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर आवाज उठा रहे पेंशनर्स। देश में 78 लाख पेंशनर्स हैं। इनमें EPS 95 के तहत एक हजार रुपये न्यूनतम मासिक पेंशन पाने वाले पेंशनर्स सात हजार पाँच सौ रुपये और महंगाई भत्ता डीए की मांग कर रहे हैं। पेंशनर्स EPS 95 को लेकर सोशल मीडिया पर अपनी राय जाहिर कर रहे हैं। आज के समय में सोशल मीडिया पेंशनर्स की आवाज उठाने का मंच बन गया है। आश्वासन के बाद भी नहीं उठाए गए कदम। प्रधानमंत्री मोदी ने मथुरा की सांसद हेमा मालिनी की मौजूदगी में एनएसी नेतृत्व से दो बार वादा किया था कि वे EPS 95 पेंशनर्स की समस्याओं के समाधान के लिए कदम उठाएंगे, लेकिन इन प्रयासों से कुछ नहीं हुआ। ऐसे में पेंशनर्स की मांग पर EPS 95 के तहत न्यूनतम मासिक पेंशन को सात हजार पाँच सौ रुपये प्लस महंगाई भत्ता करने के लिए सरकार क्या कदम उठाती है, इस पर हमें सरकार की ओर से आधिकारिक बयान का इंतजार करना होगा। सरकार ने अभी तक सात हजार पाँच सौ रुपये न्यूनतम पेंशन की मांग पर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की है। कर्मचारी यूनियनों ने चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगें नहीं मानी गई तो वे बड़े पैमाने पर आंदोलन करेंगे। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन ने पेंशन भोगियों को आश्वासन दिया है कि उनकी शिकायतों का समाधान किया जाएगा। बाल पेंशन विधवा पेंशन की राशि का 25% है। आपको बता दें कि प्रत्येक बाल पेंशन की राशि विधवा पेंशन की राशि का 25% है। इसका मतलब यह है कि अगर मृतक सदस्य की पत्नी पति को एक हजार रुपये पेंशन दी जा रही है तो उनके प्रत्येक बच्चे को 250 रुपये पेंशन मिलेगी। अगर सदस्य का कोई बच्चा पूरी तरह या स्थायी रूप से विकलांग है तो ऐसी स्थिति में उसे आजीवन पेंशन दी जाती है। EPFO EPS नामांकन ऑनलाइन कैसे करें? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट पर जाएं, सेवाएं, कर्मचारियों के लिए विकल्प पर क्लिक करें, फिर सदस्य यूएन ऑनलाइन सेवा पर क्लिक करें।
अपना यूएएन और पासवर्ड दर्ज करें और लॉगिन करें। आपको वहां मैनेज टैब दिखाई देगा। इसमें से ई नामांकन चुनें। अब आपकी स्क्रीन पर विवरण प्रदान करें टैब दिखाई देगा। अपने परिवार के विवरण को अपडेट करने के लिए यहाँ हाँ पर क्लिक करें। पेंशन राशि पाने वाले दो से अधिक नामांकित व्यक्तियों को जोड़ने के लिए परिवार विवरण जोड़े पर क्लिक करें। इस योजना के तहत किसे कितना पैसा मिलेगा, यह बताने के लिए नामांकन विवरण पर क्लिक करें। फिर ईपीएफ नामांकन सहेजें पर क्लिक करें। ओटीपी जनरेट करने के लिए ई साइन पर क्लिक करें। इसके बाद अपने आधार से जुड़े मोबाइल नंबर पर आने वाले ओटीपी को भरें और सबमिट करें।